तो हम लोग याद करने की कोशिश कर रहे हैं इटली यूनिफिकेशन, ठीक है। तो class10th के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड के लिए। चलिए फटाफट अब इसको फ्लैश हो रही होगी, 1 2 3 4 5 6 7, सेवन्थ पॉइंट है, आप याद कर लो। 5 मार्क्स अगर पूछे जाते हैं इटली यूनिफिकेशन पर तो वो आपको आ जाएगी। चलिए फटाफट एक एक करके याद करते हैं। अब देखिए, समझ लोगे तो आप लिख सकते हो, ठीक है, ईजी वे में। पहला देख लो, अब जो इटली का यूनिफिकेशन था उसमें तीन मेन लीडर्स थे। कौन-कौन थे? तो जुसेपे गैरीबाल्डी, काउंट कावोर और विक्टर इमैनुअल सेकंड। अब इटली देखो तो इटली डिवाइडेड था 7 स्टेट्स में, 7 डिफरेंट स्टेट्स में इस, आ, उसमें डिवाइडेड था, जिसका सिर्फ सार्डिनिया पिडमोंट जो एकमात्र ऐसा रीजन था जहां प्रिंसली हाउसेस था, ठीक है। नॉर्थ रीजन जो था वो ऑस्ट्रियन हब्सबर्ग डायनेस्टी के अंडर था। सेंट्रल पर रूल कौन कर रहा था? पोप ऑफ फ्रांस, और सदर्न रीजन्स पर बर्बन किंग जो था स्पेन का वो रूल कर रहा था। फोर्थ पॉइंट आते हैं, यूनिफिकेशन ऑफ इटली जो थी वो स्टार्ट कैसे होती है? तो जुसेपे मजीनी पर, मजीनी के कारण ये स्टार्ट होती है, क्योंकि उसने सीक्रेट सोसाइटी फॉर्म किया था। कौन-कौन सा सीक्रेट सोसाइटी? यंग इटली और यंग यूरोप, ठीक। काउंट कावोर देख लो तो वो अपने नीति वगैरह से, टैक वगैरह से, डिप्लोमेसी के थ्रू, ठीक है, फ्रांस के साथ मिल जाता है और वो ऑस्ट्रियन को, ऑस्ट्रियन जो हब्सबर्ग एम्पायर था उसको हरा देता है और नदर्न इटली को पूरी तरह से फ्री कर देता है। अब आ, आ जाते हैं गैरीबाल्डी क्या करता है, अपने वॉलंटियर्स जो आर्म्ड वॉलंटियर्स थी जिसको कहा जाता था रेड शर्ट्स, उसके साथ वो मिलकर के बर्बन किंग ऑफ स्पेन को हरा देता है और सिलिसिया का जो किंगडम था उसको फ्री कर देता है, ठीक है। उधर विक्टर इमैनुअल जो सेकंड था वो भी क्या करता है, पोप ऑफ फ्रांस को डिफीट करता है और सदर्न रीजन्स पूरी तरह से फ्री करता है और इसी के साथ इटली का जो यूनिफिकेशन था वो कंप्लीट करता है। और आखिरी में विक्टर इमैनुअल सेकंड ही अपने आप को प्रोक्लेम करता है, कैसे? As a emperor of United Italy. Clear है आपका? I hope so. 1 2 3 4 5 6 7 point दिए गए हैं, अगर आपने समझ लिया। सबसे पहले आपको एरिया समझना है और उस एरिया में किसका कंट्रोल था, दूसरा, तीसरा उसको किसने किसने उसको फ्री किया, बस, ठीक है। तो आई होप सो आपको याद करने में हेल्प मिली होगी। तो इसको बार-बार सुनिए, 100% याद हो जाएगा। Thank you and all the best for your paper.